नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नए वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आप देख सकते हैं मेरे हाथ में है oppo a33 और इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने मोबाइल में Game Space की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। अगर आप एक गेम गेमर हैं और गेम खेलने के काफ़ी शौकीन हैं तो एक अलग से स्पेस चाहिए होता है गेम प्ले करने के लिए, तो उस टाइप की सेटिंग कैसे करनी है तो चलिए इस वीडियो में हम देख लेते हैं। तो Game Space की सेटिंग करने के लिए आपको क्या करना है, सामने ही आपको Game Space का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो आपको इस पर क्लिक करना है। और इसके बाद यहाँ पे आप कोई भी गेम ऐड नहीं हो रखी है तो गेम ऐड करने के लिए आपको टू डॉट पे चले जाना है और सेटिंग पे चले जाना है। तो मैनेज माई गेम्स पे आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे आपकी जितनी भी एप्लीकेशंस है वो सभी आपको देखने को मिल जाएंगी। तो यहाँ पे मैंने कोई भी गेम ऐड नहीं कर रखी है, तो मान लीजिए ये अमेज़न शॉपिंग वगैरह मैं ऐड कर लूँगी और वोल्ट कॉल ऐड कर लूँगी और ड्राइव ऐड कर लूँगी। मान लीजिए ये मेरी गेम्स हैं और फिर इसके बाद आपको ऐसे नॉर्मली बैक कर देना है। और अगर आप अपनी एप्लीकेशंस को होम स्क्रीन से हाइड करना चाहते हैं तो आप इसे ऑन कर देंगे तो ये होम स्क्रीन पे भी शो नहीं होगा, सिर्फ आपके Game Space में ही आपकी एप्लीकेशन शो होगी। और इसके बाद ऐसे बैक कर देंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रही आपकी गेम्स और ऐसे आप ओपन करके इसको प्ले कर सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पे आप प्लस के निशान पे जाके और भी गेम्स ऐड कर सकते हैं। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये भी ऐड हो गया है। और इसके बाद यहाँ पे आपको ये वाली सेटिंग देखने को मिलेगी, आपको इस पर क्लिक करना है। और अगर आप कंपटीशन मोड में गेम प्ले करते हैं सबसे ऊपर अगर आप ऐसे क्लिक करेंगे तो ये आपका कंपटीशन मोड में एक्टिवेट हो जाएगा। कंपटीशन मोड में खेलने से क्या होता है कि आपकी मोबाइल की जो बैटरी है वो बहुत ज़्यादा पावरफुल होती है उसमें, और मतलब बैटरी भी ज़्यादा लगती है और आपका इंटरनेट भी बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। मतलब बहुत अच्छे एक्सपीरियंस के साथ आप इसमें गेम प्ले कर सकते हैं। और अगर आप इसको बैलेंस मोड पे क्लिक करते हैं तो बैलेंस मोड पे क्लिक करने से क्या होता है कि आपकी बैटरी भी कम लगती है और आपका इंटरनेट भी कम यूज़ होता है, मतलब दोनों बैलेंस हो जाता है, ना ज़्यादा खर्च होता है ना ज़्यादा कम यूज़ होता है। और इसके बाद इसको अगर थर्ड वाले पे क्लिक करेंगे लो पावर मोड पे, तो लो पावर मोड में खेलने से क्या होता है कि मान लीजिए आपके मोबाइल में बैटरी बहुत कम है और तब भी आप गेम प्ले करना चाहते हैं तो आप लो पावर मोड में खेल सकते हैं। और यहाँ पे आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको तीन चार ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। ब्लॉक नोटिफिकेशंस, यानी कि अगर ब्लॉक नोटिफिकेशंस आप क्लिक करके तब गेम प्ले करते हैं तो यहाँ पे आपको ऐसे पॉपअप नहीं शो करेगा, बार-बार जो नोटिफिकेशन आते हैं आपकी स्क्रीन पे वो शो नहीं होगा। और इस पे क्लिक करेंगे, अगर आप रिजेक्ट कॉल पे क्लिक करके खेलते हैं गेम तो यहाँ पे आपकी कॉल जो है ऑटोमेटिकली कट जाती है, आपकी स्क्रीन पे यहाँ पे शो नहीं होगा जब आप प्ले करेंगे गेम।
और यहाँ पे अगर आप थर्ड वाले पे क्लिक करते हैं तो थर्ड वाले पे क्लिक करने से दोनों ही ब्लॉक हो जाती है, इनकमिंग कॉल भी और आपका जो नोटिफिकेशन है ये दोनों आपकी ब्लॉक हो जाती है, आपको बारी बारी से करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और अलाउ कॉल एंड नोटिफिकेशन पे अगर आप क्लिक करते हैं तो जब आप Game Space पे अपना गेम प्ले कर रहे होते हैं तो आपकी कॉल्स भी आती है और नोटिफिकेशंस भी आता है। तो ये सेटिंग आप अपने हिसाब से कर लीजिएगा। और इसके बाद ऐसे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपका स्मार्ट डुअल चैनल नेटवर्क का ऑप्शन आता है, यानी कि अगर आप फोर जी नेटवर्क से खेलना चाहते हैं अपने मोबाइल के नेटवर्क से तब भी आपका गेम अच्छे से प्ले होता है। मान लीजिए आपका गेम अगर वाईफाई से कनेक्ट होके आप प्ले करना चाहते हैं तो वो भी तब भी आपका गेम चलेगा अच्छे से, तो आप इसको ऑन कर देंगे। और इसके बाद यहाँ पे आप इसको ऑन कर देंगे, ये ब्राइटनेस आपकी लॉक कर देता है। जैसे कि आप यहाँ पे ऐसे गेम प्ले करते हैं और ऐसे करते हैं तो आपका जो ब्राइटनेस है कम और ज़्यादा होता रहता है, तो वो उसकी सेटिंग है। तो आप इसको लॉक कर देंगे और इसको भी आप ऑन कर देंगे। ये आपका जो रेजोल्यूशन है वो ऑटोमेटिकली एडजस्ट कर देता है, तो इसको भी आप ऑन कर देंगे। तो इस टाइप से आप Game Space की सेटिंग कर सकते हैं और एक अलग से Game Space में आप अपना गेम प्ले कर सकते हैं अच्छे एक्सपीरियंस के साथ। तो आई होप गाइज़ ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। तो चलिए मैं मिलती हूँ आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।